मैम आपका ब लेज़र ट्रीटमेंट पे क्या टेक है? Because बहुत सारे लोग इस चीज़ को आज की डेट में ना एज़ ए ब नॉर्मली कराने लग रहे हैं कि किसी ने फेस का कराया, किसी ने हैंड का कराया, किसी ने हेयर लाइन बनाई। इसके क्या डिसएडवांटेज आपको लगते हैं?
सर पहले तो देखो एडवांटेजेस ऑब्वियसली उनके हिसाब से बहुत है कि हम अच्छा दिख रहे हैं, ऑब्वियसली हमें बार बार वैक्स नहीं कराना पड़ रहा है एंड ब्ला ब्ला, इंडिविजुअल के हिसाब से बदल सकते हैं। बट अगर मैं बात करूँ डिसएडवांटेजेस की, तो भगवान ने जब हमें हेयर दिया है ना किसी भी पार्ट पे, चाहे आर्मपिट्स हैं, चाहे वो हमारा ग्रियोन रीजन है, प्राइवेट पार्ट्स हैं, वो इसलिए दिया है ताकि हम बाहर के इन्फेक्शन को फाइट कर सकें और वो जो हेयर है वो बैरियर बना देते हैं between the infection and your organ.
हुँ।
अब जब आपने बैरियर ही हटा दिया तो आपके ऑर्गन्स में इन्फेक्शन के चांसेस अपने आप ही बढ़ गए। जैसे हमारे नॉस्ट्रल्स में भी बाल हैं, क्यों है? ताकि डस्ट पार्टिकल्स या तरह तरह का इन्फेक्शन जल्दी से नाक के अंदर ना जाए, तो वो एक बैरियर क्रिएट कर दिया। अब उस बैरियर को ही जब हम हटा देते हैं तो ऑब्वियसली जो चांसेस ऑफ इन्फेक्शन है हमारे लेटर एजेस में वो बढ़ जाते हैं, वो हम प्रोन हो जाते हैं कि हमारा बैरियर तो है नहीं, अब बाल तो है नहीं, वो सीधा हमारे पोर्स में ही जाएगा या स्किन में ही जाएगा, और जब वो प्राइवेट पार्ट से जाएगा या हमारे ग्रियोन रीजन से जाएगा तो वहाँ पे वो उसकी पीएच को भी डिस्टर्ब करेगा।
हुँ। ओके।
बालों की वजह से हमारे ग्रियोन रीजन का पीएच भी मेंटेन रहता है। अब जब बाल ही नहीं है तो पीएच ऑब्वियसली थोड़ा बहुत हिलेगा, स्वेलिंग, इचिंग, बर्निंग और फीमेल्स में स्पेशली जो चांसेस होते हैं इन्फेक्शन के या सर्विस सर्विसाइटिस जैसी कंडीशंस होती हैं जहाँ इन्फ्लेमेशन हो जाती है सर्विक्स की, वो बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। एंड ये जो लेज़र करा रहे हैं ना, ये इस अपने कॉन्टेक्स्ट से करा रहे हैं कि बाल ही नहीं आएंगे, जबकि ये जो लेज़र रिमूवल नहीं होता, ये रिडक्शन होता है, बस आपके हेयर को रिड्यूस करता है बार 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 बार, ये रिमूवल बिल्कुल नहीं करता है।
अच्छा, मतलब।
जी।